तो बच्चों इस्टार्ट करते हैं क्वेशन नमबर 200 से कहता है हाउ मेनी जोमेट्रिकल आइसोमर आर पॉसिबल फोर दगीवन कंपाउंड बच्चों जब रिंग में SP3 कारबन के कारण हाइवरिडाइजेशन जब SP3 कारण के कारण जोमेट्रिकल आइसोमरेजम हो और रिंग में तीन या तीन से अधिक SP3 कारबन प्रेजेंट हो इसे जिन पर लगे हुए ग्रूप डिफरेंट हो तब वहाँ पर जी आई नंबर अब जी आई जो है फोर्मूला से नहीं निकालते हैं फिर हम वहाँ वहाँ पर बच्चों हमें structure बनाने पड़ते हैं तो जब तीन ग्रूप है है ना बच्चों तीन क्लोरिन एटम है तीनों क्लोरिन को हमें एरेंज करना है सिस्ट्रांस के हिसाब से एक एर अब आप बात को समझिए कि जिसे तीन एटम है उसको हमें एरेंज करना है तो तीन एटम को हम कैसे कैसे एरेंज कर सकते हैं तो तीन एटम का में एक एरेंजमेंट ऐसा होगा कि तीनों एक ही तरफ रहेंगे दूसरा एरेंजमेंट होगा कि एक एक तरफ रहेगा और दो एक कि तरफ रहेगा इसके अलावा और कोया इरेज्मेंट नहीं होगा तो पहला एरेज्मेंट होगा रह जब में vậy कि फो वेज sexual एक तरफ हो गए दूसरा एरेज्मेंट होगा जब इसमें से एक एक तरफ रहेगा और बांकी दो एक तरफ रहेंगे, तो किसी एक को डैस बना देजे, आप, अमने इस क्लोरिन को डैस बना दिया, बांकी दो क्लोरिन जो है वेज पर रहेंगे, है ना बच्चों, जैसे एम न ऐसा किया तो सारे कर सारे आइडेंटिकल गुरूप एक ही तरफ नहीं रह क्लोरीन भर्मीन आइओडीन मतलड हैं फेर ट्रांस टीन रंच बनते एक था पर जाएगा, एक बार चलोरिन डैस पर जाएगा, एक बार ब्रमीन डैस पर जाएगा, एक बार अयोडीन डैस पर जाएगा. patch को लेकिन जब तीनो डेकल एकर एक पर गोड़ ऑर तीनो डेफरान्ट होय तो जो मक्रेंन टीन बनाने पुरु libraries इकोन्रमै को सिम्प्रेंग है, सबसे पहले मुलेकुलर पुल्मॉला, जबसे है कंपाॉंड कैसे हैं उन्स्यमेटरिकल है, कि उन्स 납ज है। आप देखना है, G.I. कहां कहां हबाएं। देखेंग होता है किया यस वाल्य क्यमुलीनंगा ? बोलते हैं, क्युमुलीन दो परकार का होता है और और क्युमुलीन, यह एवेन क्युमुलीन है, तेहां पर कोई GI नहीं होगा यह वाले डबल बॉन में बच्चो GI होगा, तो ऐसे कितने डबल बोन या इसे कितने साइट मिले जहांपर GI हो रहा है केबल एक ही साईट है बच्छो, N is equal to 1 हो गया, तो number of GI का formula होता है, number of GI का formula होता है, 2 to the power N, बोले तो 2 to the power 1, 2 लगा दिजए, answer हो जाएगा C. Q202 में फिर से वही बात, Molecule जो है बच्चो कैसा है? Molecule है Unsymmetrical. Molecule कैसा है बच्चो, Unsymmetrical कैसा है? CH3, CH3. यहाँ तक है CH, CH है बच्चो, अगले में फिर से कार्बन हैं, डबल बॉन कार्बन जब यहाँ पर CH है. लेप से और राइट से दोनों तरफ से Identical ने, Unsymmetrical है. One, two, three, or four. बच्चों, यहाँ से यहाँ तक यह क्यूमुलीन है. यहाँ से यहाँ तक क्या है यह? क्यूमुलीन है और क्यूमुलीन में भी कैसा है बच्चों, फिर से यह Even Cumulीन है. Even Cumulीन है और Even Cumulीन में बच्चों, GI नहीं होता है. 1, 2, 3, 4. लगाता है डवर बोन की संक्या, 4, एई, वेन, Number में है. तो यहाँ पर GI नहीं होगा, GI के वल इस डवर बोन में होगा. तो इसलिए Number of Side के वल एक ही है, जहाँ पर GI हो रहा है. ठीक है बच्चों? तो Molecular Unsymmetrical है, N equal to 1 हो गया, तो 2 to the power N वाला formula लगाओगे तो 2 आंसर हो जाएगा, आंसर होगा भी. Q2 जी वो 3 में बच्चो काता है कि कौन सा compound है जिसमें GI नहीं होगा? जैसा कि बच्चो हमें compound देखरा है cyclic, आपको पता है cyclic compound में GI दो कारण से होता है, एक तो रिंग में double bond present हो तब GI होता है और दूसरा बच्चो रिंग में SP3 carbon present हो, 2 SP3 कम से कम ऐसे present हो जिन पर लगे होगे ग्रोप different हो तब होता है. यहां बच्चो रिंग के अंदर double bond हो है नहीं तो double bond के कारण तो कोई GI नहीं होगा. तो फिर किसके कारण हो सकता है, SP3 के कारण हो सकता है. अगर आप से पूछों कि कितने SP3 हैं इसमें, तो SP3 carbon तो बच्चो छे हैं. लेकिन क्या कोई SP3 ऐसा है, दो SP3 ऐसे हैं, जिस पर लगे ग्रोप different है बच्चो. तो हाँ पर देखें, यह SP3 जो है इस पर देखें, दोनों ग्रोप different है, दोनों हाइडरोजन है, दोनों identical ग्रूप है. तो बाकर सारे SP3 गारण पर इडेंटिकल ग्रूप है. किसी में भी जी आई नहीं होगा तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा D काता है नोट सो जी आई तो D हो जाएगा किसी में भी नहीं होगा किसी में इस पी तृण कारवन इसे इस पर लगल इफरेंट हैं तो अब जी आई जी आई जोमेट्रिकल आई इसोमर्य हमें विल्ग बनाने परेंगे और अभी मैं ने पताया था आपको जब भी रिंग में SP3 carbon के काँ जी आई हो और रिंग में तीन या तीन सेधिक SP3 carbon वच्छो तो वहाँ पर फॉर्मूला अपलाई नहीं करते हैं में इस्ट्रक्चर बनाना पड़ता हैं पर इसकी हुआ से इसके इस स्ट्रक्चर बनाने से पहले आपको и श्ट्रेज नहीं समझनी पड़ेगि क्या क्या होगा जिसσιत noting 6 मिधायल है एरेंज कर थे बूस Means तो एकर नहीं जब सारे के सारे वेज पर होंगे, एक ही तरफ होंगे, दूसरा एरेजमेंट होगा, पांच एक तरफ होंगे, एक एक तरफ होंगे, तीसरा एरेजमेंट होगा, चार एक तरफ होंगे, दो एक तरफ होंगे, है न बच्छो? और अगला arrangement होगा तीन एक तरफ और तीन एक तरफ. इस तरफ सहब बहुत सारे arrangement होगे. तो जब सारे एक तरफ होगे तो सारे को बेज पर बना दो. दूसरा, जब पाँच एक तरफ और एक तरफ यह को कुद देश कर देना. फिर बच्चो चार एक तरफ, दो एक तरफ, तो दो को डैस करना, फिर हम देखेंगे, दो को डैस कैसे कैसे बना सकते हैं, फिर बच्चो तीन एक तरफ, तीन एक तरफ, तो तीन वेज पर तीन डैस पर हैं, आईसे, मैंने सारी स्टेटी समझा दिया, अब मैं आपको इस्ट् बच्छो अब इसके अलावा हम जो भी बनाने वाले हैं सब ट्रांस मनेगा तो एक डैस कर दिया बच्छो और बांकी सारे वेज कर दो आप ठीक है ना ये ट्रांस रो गया तो ये हो गया छे एक तरफ रहेंगे ये वह पाँच एक तरफ एक तरफ आप बच्छो चार एक उप्षॉ बन सकता है तो 1,3 पोशिशन पर झाल्टाइर और फिर वच्चो बन सकता है और पिर अलाबा जैसे ही आप इस दाईश को एहां पर खिसकाऊगे तए इस जीए जिस भनेंगे तीन की स्ट्रुक्टर ये बनेंगे जिसमें दो डायश हैं जब चोह और बहा कि सब जगा वेज मैंने बनाया नहीं है तो यह आपको बनाने हैं, ठीके ना? रहने केवल डैस आपको समझा दिया, यहां पर यह यह से ना यहां भी हैसे कर ले तेकर वच्छों, अब 3 एक तरफ 3 एक तरफ मतलब 3 डैस पर आएंगे, तो 3 डैस पर भी आने के देखे क्या क्या system अहां सकथे, तीनों डैस लगातार है ना ऐसे समझे तीन लोग है और तीनों लोगों को सीट पर बिठाना ऐसे छे सीट है एक एरेंजमेंट तो ऐसा होगा जब तीनो दोस्त एक साथ बैठेंगे दूसरा एरेंजमेंट होगा जब दोस्त एक साथ बैठेंगे और एक अलग बैठेगा है ना इसको बच्चों जैसे ही आप यहाँ पर करोगे जैसे ही इसको आप यहाँ पर करोगे तो यह वाला यही structure same to same बन जाए ना कैसे तो देखे यहाँ पर 1, 2, 3, 3 तीसे नमबर पर और तरफ से चोथे नमबर पर और इसको आप यहाँ पर लोगे तो इदर से तीसरा इदर से चोदा सेम इस्ट्रक्चर बनेगा ठीक है ना तो बच्चों एक arrangement हुआ कि तीनो दोस्त एक साथ तीनो डैस एक साथ दूसरा arrangement दो डैस एक साथ एक अलग और एक होगा arrangement बच्चों जब तीनों डैस बिलकुल अलग हो जाएंगे यह ना तो कुल मिलाकर तीन इस्ट्रक्चर इससे बनेगा तीन इससे बनेगा बच्चों और दो यहाँ से बनेगा तो टोटल आठ आइसोमर इसके जिसमें सिस तो एक होगा और मां की साथ ट्रांस होगे ठीक है ना नीट एक्जाम में इससे क्वेशन नहीं आते हैं यह सब टफ लेवल का क्वेशन है बच्चों ठीक है ना आप इसको चाहो तो इसकी भी कर सकते हो बाकि मैंने समझा दिया है Q2,05 तो इसके बच्चों करते है how many geometrical isomer are possible देख इसमें geometrical isomer बनाना है बच्चों तो हमें क्या करना परेगा पांच है तो पांच को एलंग कैसे करते हैं पहले ही स्टेज जी समझे तो पांचों एक तरफ रहेंगे मत्लब पांच रहेंगे इसके अलावा अब आप जो सोचोगे वो सभी नहीं में से बनने वाला है, ठीक है ना, तो तीन प्रकार से अरेंज होगा, पहला अरेंजमेंट होगा जब सभी के सभी वेज पर होंगे, दूसरा अरेंजमेंट होगा बच्चों, जब एक डैस पर जाएगा और वांकी सभ आप बाते होगे ठीक है लिसले, य कि वेज दोखें जो शेख दू निजमेंट के जहले जो प्लाइजमेंट है और य कि वाला से वाल भूताईगि अवर प dunno सकता है ना, ग्यानी हो सकता है इसके अलावा चों तीन इक तरफ, दो एक तरफ बात हुगेंट है युन वेज मैंने आपके बड़ों से छोड़ रखा है कि अब आप बना लोगे है ना बच्छों तो सीज तो एक बनेगा और ट्रांस बनेगे तीन टोटल बनेगा चार आएगा चार अब बच्छों क्वेशन नमबर हम बात करेंगे 206 206 में बच्छों देखो यह क्या है एक परकार से 123 त तो यह है और इस्पाइरेन है क्या है बच्छों और इस्पाइरेन है और आपको पता है और इस्पाइरेन के इस टर्मिनल कार्बन पर दोनों टर्मिनल कार्बन पर यदि डिफरेंट ग्रोप हो तो जी आई होता है और जी आई होता है बच्छों यह पूरा एक साइट अप छेंसे उस है और एक जो बनेगा बच्चों उसमें अगर आप इसको आप इस तरह से इंटर्चेंज करar दोगे ठीक है ना इस तरह से इंटर्चेंज कर दोगे यहां पर Q2007 में करता है। हम हैं इंटरीकलरर 2 ए जफ जाए ज derechos आपर पॉसिवर्बर देखिए अच्छा एक बात और आपको दिमाग में आ सकता है कि सर यह जो सिमेट्रिकल था फिर टू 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 पावर वाला फॉर्मुला क्यों लगा तो मैं आपको बताओं कि सिमेट्रिकल है तो इसका अच्छा था टू अच्छा टू एक बात और प्रस अच्छा फिर समय आपको बताओं कि सिमेट्रिकल है सिमेट्रिकल गा फॉर्मुला लगाई अप 1-1 बाइस कि लगा था प्लस टू लगाए तो बच्को टू टू ही अंसर आपको बताओं अगर नंबर उप साइट वन हु त तो ऐसी इस्तिति में number of GI दो होगा, एक सिस वाला होगा, एक ट्रांस वाला होगा. यहांपर बच्चों देखिए, molecule है, unsymmetrical है, कैसा है बच्चों? Unsymmetrical molecule है, number of sight, number of double bond ऐसे कितने है, 2 है, जहाँ GI हो रहा है, तो N equal to 2 हो गया, number of GI equals 2 हो गया, तो C हो जाएगा, question number 2, 08 में बच्चों काता, how many geometrical isomer, तो molecule है, बच्चों, symmetrical, molecule कैसा है, बताइए, कैसा है, symmetrical है, number, कितने हैं double bond है, जहाँ GI हो रहा है, दोनों double bond पर GI हो रहा है, बच्चों, N equal to 2, यह सब मैं मानता हूँ कि आपको check करने आता होगा, तो N equal to 2 है, बच्चों, तो 2, no double bond पर GI हो रहा है, symmetrical, 2 मतलब even number वाला formula, आपको apply करना पड़ेगा, तो आज बच्चों, number of GI का जो formula होता है, वो होता है, 2 to the power N minus 1 प्लस का, 2 to the power N by 2 minus 1, तो 2 to the power 2 minus 1 प्लस 2 by 2 minus 1, इसको जब आप calculate करो दो, बच्चों, तो 3 आ जाएगा answer, ठीक है न, तो 2 to 9, how many geometrical isomer are possible for the compound, बच्चों, रिंग के अंदर double bond है, लेकिन क्या रिंग के अंदर GI होगा, नहीं होगा, रिंग के अंदर SP3 carbon भी है, लेकिन एक ही SP3 carbon है, जहाँ पर GI हो रहा है, एक ही SP3 carbon है, जहाँ पर group different है, तो यह भी नहीं होगा बच्चों, तो अब मतलब रिंग के कारण GI नहीं होगा, खुल मिलागर बात ही है, रिंग के कारण GI नहीं होगा, तो किसके कारण होगा, इस C double bond C के कारण GI होगा, क्या बच्चों, बिल्कुल होगा, यहाँ पर देखे, एक H, एक methyl है, यहाँ पर एक H है, और यह रिंग है, दोनों group different है, GI होगा, molecule कैसा है, बच्चों, unsymmetrical है, है ना, molecule unsymmetrical है, number of site 1 है, तो number of site 1 हो, तो कोई दिमाग लगाने के जड़ोती नहीं है, direct number of GI, number of GI 2 बोल सकते हो, आप इसे formula लगाओगे, तो भी unsymmetrical में यह formula लग जाएगा, number of GI equals to 2 to the power of 1, बोले तो 2 answer हो जाएगा, ठीक है ना, तो इसका correct answer होगा, C.